Hello students, welcome back to our online class. Today we are going to learn about class-4 English. Now we will discuss the rest question answer of the chapter The Making of a Lion. So let's start activity 5 homophones. Useful tips. यहाँ पे कुछ यूजफुल टिप्स दिया गया है, देखो बच्चों, इसे अगर तुम अच्छे से समझ जाओगे तो इसका आंसर भी लिख पाओगे अपने आप। तो चलो मैं इसे समझा देती हूँ। Two words bear the same pronunciation, दो शब्द होंगे पर उसका प्रोनाउंसिएशन सेम होगा, मतलब दो शब्द एक जैसे सुनने में लगेगा, डिफरेंट मीनिंग पर उनका अर्थ अलग होगा, डिफरेंट स्पेलिंग और उसका स्पेलिंग भी अलग होगा। देखो एग्जाम्पल्स यहाँ पे है, ईयर ईयर एक जैसा सुनाई दे रहा है पर स्पेलिंग अलग है और इसका अर्थ भी अलग है। ई ए आर ईयर मतलब कान, Y E A R year मतलब साल। वैसे यहाँ पे दिया गया है देखो सब examples, bear bear, feel feel, meal meal, bell bell, ते, टेल टेल। देखो एक जैसा सुनाई दे रहा है पर इसका स्पेलिंग अलग है और इसका अर्थ भी अलग अलग है। तो अभी हम क्वेश्चन आंसर शुरू करते हैं। राइट द होमोफोन्स, यहाँ पे हमें होमोफोन्स लिखना है। लीव, लीव मतलब छोड़ना, तो एक जैसा सुनाई देने में और एक शब्द लिखना है हमें यहाँ पे, क्या लिखेंगे? Live, L I V E live, live मतलब रहना। Way, W A Y way, way मतलब मार्ग। W E I G H weigh, weigh मतलब तोलना और वजन करना। To, T O two, to मतलब के लिए और से, जो भी बोल सकते हो। और इसके जैसा सुनने में शब्द और कौन सा है? Two, T W O two, two मतलब दो। Their, T H E I R their मतलब उनके, और T H E R E there, there मतलब वहाँ। Off, O F F off मतलब बंद और ओ एफ ऑफ मतलब का। वैसे यहाँ पे देखो here, H E R E here मतलब यहाँ, और एक जैसा सुनने में और क्या है? हियर, यहाँ पे लिख देंगे H E A R hear, hear मतलब सुनना। Four, F O U R four मतलब चार, ऐसे ही फोर F O R for लिख देंगे, फॉर मतलब के लिए। और लेट, लेट मतलब चलो, तो यहाँ पे और लिख देंगे लेट जैसा सुनने में और शब्द लिख देंगे एक, एल ए टी, लेट मतलब मृत। और test, T S T, test मतलब परीक्षा, और इसके जैसे सुनने में शब्द और लिखेंगे T A S T E, taste मतलब स्वाद। जैसे नॉट, नॉट मतलब नहीं, और एन यू टी नट मतलब अखरोट। तो बच्चों ये होमोफोन्स समझ गए तुम लोग, कैसे एक जैसे सुनाई देगा पर उसका स्पेलिंग अलग होगा और उसका मीनिंग भी अलग होगा, उसे होमोफोन बोलते हैं। तो ऐसे ही तुम लोग अपने अपने नोट पे इसे लिखना। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसका नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर करेंगे। Thank you.